हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल आर के स्टडी पे। मैं हूं रविंद्र कुमार और गाइज हम आपका C Programming का MCQ क्वेश्चन लेकर आ चुके हैं। तो सभी लोग एक बार सेशंस को शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स को, जिससे कि कुछ लोग और जुड़ सकें, ठीक है। और जितने भी जितने आपके स्टूडेंट हैं, सारे लोग, मतलब जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, सारे लोग को शेयर कर दीजिए। क्लास हम लोग अभी स्टार्ट करेंगे MCQ का क्वेश्चन जल्दी से। तो सभी लोग जल्दी से शेयर कर देंगे एक बार और फिर हम लोग क्लास को स्टार्ट करेंगे। और वेरी इंपॉर्टेंट MCQ लेकर आए हुए हैं जो आपका बेसिक C Programming है, यानी शुरू से एकदम बेसिक से लेकर है और आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल कराने की कोशिश किए हैं, ठीक है। तो इससे आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो एकदम वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा क्योंकि इससे रिलेटेड आपको वीडियो मिलती रहती है, ठीक है। तो सभी लोग एक बार सेशंस को एक शेयर कर दिए होंगे, जिसने भी नहीं किया तो कर दीजिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसको देखते हैं। तो गाइज ये रहा आपका पहला क्वेश्चन और सभी लोग आंसर करेंगे। Which of the following language is the procedural to C programming language. जल्दी से कमेंट करके नीचे बताइएगा इसका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा। Which of the following language is the procedure to C language. इसका मतलब है कि निम्न में लिखित में कौन सी भाषा C Programming भाषा की पूर्ववर्ती है। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा कि निम्न में से कौन सी भाषा C Programming भाषा की पूर्ववर्ती है। ए ऑप्शन नंबर ए में दिया है ए, ऑप्शन नंबर बी में बी और ऑप्शन नंबर सी में आपका बी सी पी एल या डी दिया गया है सी प्लस प्लस। जल्दी से बताइएगा कि which of the following language is the procedure to C programming language. तो आई होप गाइज कि आप लोग सभी लोग सही आंसर कर रहे होंगे। तो इसका जिसने लोग सी ऑप्शन जवाब दिए हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। मतलब कि जो procedural to C programming language होता है वो हमारा B C P L language होती है। कौन सा? बी सी पी एल, ठीक है। चलिए, मतलब जितने लोग यहाँ पे सी ऑप्शन दे रहे हैं वो सभी लोग सही हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। गाइस दूसरा क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही सिंपल है और सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे कि C programming language was developed by. C programming language को किसने डेवलप किया था? तो सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे डेनिस रिच, रिचेज या फिर केन थॉम्पसन या फिर बिल गेट्स या पीटर नॉर्टन। जल्दी से यहाँ जवाब दीजिएगा कि जो हमारा C Programming है, C Programming भाषा को विकसित किया गया था डेनिस रिची ने, केन थॉम्पसन ने, बिल गेट्स ने, पीटर नॉर्टन ने। जल्दी से यहाँ कमेंट करेंगे कि C programming language was developed by.
जल्दी से बताइए कमेंट करके नीचे कि जो हमारा C Programming होता है उसका डेवलप किसने किया था। तो I hope guys कि आप लोग सभी लोग क्वेश्चन को समझ गए होंगे और आंसर कर रहे होंगे, ठीक है। तो I hope guys कि इसका सभी लोग आंसर सही कर रहे होंगे और जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वहाँ पे सही हो जाएंगे, ठीक है। यानी डेनिस रिची ने यहाँ पे आपका जो C Programming Language होता है उसका डेवलप किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, C was develop in the year. जो सी हमारा था वो कौन से ईयर में, कौन सा ईयर में डेवलप किया गया था? 1970, 1972, 1976 या 1980। तो सभी लोग यहाँ पे ध्यान में रखेंगे कि जो हमारा C Programming Language होता है उसका डेवलप 1972 में किया गया था। कब किया गया था गाइज? 1972 में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सभी लोग ध्यान से इस क्वेश्चन को, बहुत ही इजी सवाल और बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है आपका, तो आप लोग सब लोग बहुत अच्छे से तैयार कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। तो सभी लोग चौथा क्वेश्चन का आंसर करेंगे और सभी लोग सही से जवाब देंगे, जवाब देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए, C is a language, C एक लैंग्वेज होता है high level, low level, middle level या मैकेनिक्स लेवल। जल्दी से बताइएगा, इसका कमेंट करके नीचे बताइएगा कि जो हमारा सी लैंग्वेज होता है हाई लेवल होता है या लो लेवल होता है। सी में आपका मिडल लेवल और डी में आपका मैकेनिक लेवल, तो कौन सा होगा जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। तो जल्दी से यहाँ पे कमेंट करके बताइएगा कि जो हमारा सी ऑप्शन, जो हमारा फोर है उसका कौन सा ऑप्शन होगा। तो I hope guys कि जितने लोग यहाँ पे सी ऑप्शंस दे रहे हैं, आ, सभी लोग यहाँ पे सही हो जाएंगे। माने जो हमारा सी लैंग्वेज होता है उसका मिडल लेवल होती है, माने C is a middle language, C हमारा मिडल लैंग्वेज होता है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी दे रहे हैं सभी लोग राइट हो जाएंगे। चलिए आइए चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और आप लोग सभी लोग जवाब देने की कोशिश कीजिएगा कि जो सी लैंग्वेज है फाइव नंबर में C language is available for which of the following operating system. जल्दी से यहाँ कमेंट करके बताइएगा कि निम्नलिखित में से किस ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए सी भाषा उपलब्ध है। C language available for which of the following operating system. पहला है आपका डी ओ एस, बी है आपका विंडोज और सी है आपका यूनिक्स और डी है all of the all of the these, माने इनमें से सभी। जल्दी से यहाँ पे बताने की कोशिश करेंगे तो हम लोग अगला क्वेश्चन चलेंगे।
सो गाइज फाइव का जो राइट आंसर है आपका ऑल ऑफ the these, माने यहाँ पे जितने भी आपके दिख रहे हैं डी ओ एस, विंडो, यूनिक्स या जितने भी हैं यहाँ पे सभी हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे आपका डी सही हो जाएगा, D is a right answer, यानी जितने लोग अभी डी आंसर दे रहे हैं सभी लोग को यहाँ पे सही हो जाएंगे। तो नीचे कमेंट करके सभी को बताना है, केवल यहाँ से देखने से मतलब नहीं है, बस आपको मिलाना भी है कि आप कितना सही कर रहे हैं। बहुत ही ईजी सवाल है, यानी C language is available for which which of the following operating system in all of these D O S, window and Unix. ठीक है, ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर और सब लोग अभी आप सभी लोग जवाब यहाँ पे देंगे। Which of the following symbol is use to denoted a pre processor statement. कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि प्री प्रोसेसर स्टेटमेंट को दर्शाने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रतीक का उपयोग करते हैं। प्री प्रोसेसर, एक बार फिर से ध्यान से क्वेश्चन समझ लेंगे। प्री प्रोसेसर स्टेटमेंट को दर्शाने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रतीक का उपयोग करते हैं। यहाँ पे देखिए आपका दिया गया है पहला में, आ, पहला में आपका यहाँ पे दिया गया है खड़ी विराम का चिन्ह है, फिर बी में आपका हैश टैग, फिर यहाँ पे आपका स्लैश दिया टाइप का दिया गया है जिसको हम लोग दूसरे नाम से भी जानते हैं, और यहाँ पे जो आपका डी है वो आपका यहाँ पे डी आपका जो दिया गया है डी आपका सेमी कॉलम है। तो जल्दी से यहाँ पे आंसर कीजिएगा कि which of the following symbol in use to denoted a pre processor statement. सभी लोग क्वेश्चन समझ गए होंगे, तो सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे कि जो हमारा डिनो प्री प्रोसेसर स्टेटमेंट होता है उसको किस सिंबल द्वारा डिनोटेड किया जाता है। तो यहाँ पे फर्स्ट में आपका हम बता ही दिए कि आपका खड़ी विराम है, खड़ी चिन्ह बोल सकते हैं, फिर हैशटैग है, फिर यहाँ पे स्लैश बोल सकते हैं, ठीक है, और डी में आपका सेमी कॉलम है। तो जल्दी से यहाँ पे आंसर कीजिएगा। तो I hope guys कि जो हम लोग प्री प्रोसेसर स्टेटमेंट के लिए यूज करते हैं वो हम लोग हैशटैग का यूज करते हैं। किसका? हैशटैग का। तो जितने लोग यहाँ पे बी ऑप्शन दे रहे हैं सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप लोग, आप सभी लोग जवाब दीजिएगा यहाँ पे कि which of the following is scalar data types. जल्दी से यहाँ पे कमेंट करेंगे निम्न में से कौन सा एक अदिश डेटा प्रकार है। Which of the following is a scalar data types. पहला दिया गया है फ्लोट, दूसरा दिया गया यूनिक, तीसरा दिया गया एरे, चौथा दिया गया आपका पॉइंटर। तो सभी लोग यहाँ पे आंसर करने की कोशिश करेंगे। तो जो हमारा अदिश यहाँ पे स्कॉलर डाटा टाइप जो होता है वो हमारा यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं यहाँ पे सही हो जाएंगे। माने फ्लोट होता है। क्या होता है? फ्लोट होता है। यूनिक, एरे और पॉइंटर्स ये सारे नहीं होते हैं। यानी हमारा जो कह सकते हैं कि जो अदिश डेटा प्रकार है वो हमारा फ्लोट होता है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप, आप सभी जवाब देने की कोशिश करेंगे कि which of the following are token in C. फिर से सुन लीजिएगा कि निम्न में से कौन सा सी में टोकन है। जल्दी से बताइएगा which of the following are token in C. तो सभी लोग यहाँ पे याद रखेंगे कि जो हमारा टोकन सी होती, जो हमारा यहाँ पे सी पे टोकन सी होती है, यहाँ पे हमारा कीवर्ड होता है, वेरिएबल भी होते हैं, कांस्टेंट भी होते हैं, यानी ऑल ऑफ द एबव, इनमें से सभी होंगे। यानी ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। फिर से ध्यान से सुन लीजिएगा, which of the following are token in C. Token in C, C में टोकन जो होते हैं कीवर्ड भी होते हैं, वेरिएबल्स भी होते हैं, कांस्टेंट भी, ऑल ऑफ द एबव। मैंने यहाँ पे सभी लोग आप लोग ऑप्शन नंबर डी जितने जवाब दे रहे हैं सभी लोग सही हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। So guys very important question है आपका और ये बहुत आगे तक आपका काम देगा, तो इस क्वेश्चन को आप सभी लोग याद रखिएगा नाइन नंबर का, ठीक है। What is the valid range of number for int type data. कह रहा है कि जो इंट माने इंटीजर टाइप के जो डाटा होते हैं उनकी रेंज नंबर कितनी होती है। पहला ऑप्शन दिया गया आपका zero to two hundred fifty six, यहाँ पे फिर दिया गया है B minus three two seven six eight two plus three two seven six seven, तीसरा दिया गया आपका minus six five five three six two plus six five five three six, या फिर इसमें कह रहा है कि नो स्पेसिफिक रेंज, माने इनमें से कोई रेंज नहीं है। तो जल्दी से बताइएगा यहाँ पे कि जो आपका नाइन आंसर है उसका सभी लोग आंसर करेंगे कि नाइन आंसर का कौन सा आंसर सही हो जाएगा, ए बी सी डी में कौन सा। तो सभी लोग यहाँ पे आंसर दे रहे हैं, वो सभी लोग जल्दी से बताइएगा नीचे कमेंट करके, हम आपका इंतज़ार कर रहे हैं कि जो हमारा इंट माने इंटीजर डाटा टाइप होते हैं वो उनके जो रेंज होती है कितने तक होती है। तो हमने आ, वीडियो में एक वीडियो में बताई भी थी, हमारा वीडियो आप लोग अगर C Programming का देखे होंगे तो उनकी रेंज जो होती है वो ऑप्शन नंबर बी जितने लोग दे रहे हैं वो लोग सही हो जाएंगे। माइनस माइनस thirty two seventy seven six eight two plus three two seven six seven, माने जितने लोग ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं यहाँ पे राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। दसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे गए और आप सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे कि which symbol is use a statement terminate is C. जब हम लोग C प्रोग्राम में स्टेटमेंट को टर्मिनेट करते हैं, मतलब वहाँ पे टर्मिनेट जब करेंगे तो हम, हम किस सिंबल का यूज करते हैं। फिर से सुन लीजिएगा टेन नंबर question, which symbol is use a statement terminate is C. यानी जब हम लोग सी प्रोग्राम में स्टेटमेंट को टर्मिनेट करते हैं तो कौन सा चिन्ह का उपयोग करते हैं। तो आप सभी को पता है गाइज इसका आंसर, और आप लोग सही आंसर देते होंगे। उम्मीद है कि इसका जो जितने लोग यहाँ पे डी ऑप्शन दे रहे हैं सभी लोग सही हो जाएंगे। D is a right answer. मैंने हम लोग सेमी कॉलम का यूज सबसे ज़्यादा करते हैं। और दूसरी बात यह भी है कि टर्मिनेट जब हमारा सी प्रोग्राम होता है स्टेटमेंट उसका, तब हम लोग सेमी कॉलम का यूज करते हैं। तो D is a right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग।
सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे 11 नंबर है और सभी लोग यहाँ पे ध्यान से आंसर देंगे। Which escape character can be use to begin a new line in C. ध्यान से समझ लेंगे बात को कि सी में एक नई लाइन शुरू करने के लिए किस इस, एस्केप कैरेक्टर का यूज, आ, उपयोग किया जा सकता है। सी में एक नई लाइन शुरू करने के लिए किस एस्केप कैरेक्टर को उपयोग करते हैं। तो सभी लोग यहाँ पे ध्यान में देखिएगा, पहला दिया गया आपका स्लैश ए, स्लैश बी या स्लैश सी एम या स्लैश एन। जल्दी से यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि जो हमारा सी होता है, सी लैंग्वेज जो होता है, उसमें नई लाइन शुरू करने के लिए किस एस्केप का कैरेक्टर का यूज करते हैं, यानी which escape character can be use to begin a new line in C. जल्दी से यहाँ पे आंसर करेंगे slash A, slash B, slash M and slash C. तो जल्दी से यहाँ पे आंसर करने की कोशिश करेंगे सभी लोग। तो गाइज इस क्वेश्चन का जितने लोग यहाँ पे स्लैश एन जवाब दे रहे हैं यानी ऑप्शन नंबर बी, वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। तो डी, सॉरी डी, सॉरी यहाँ पे ध्यान में रखिएगा कि जी 11 नंबर का जितने लोग यहाँ पे डी ऑप्शन दे रहे हैं सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, माने ऑप्शन स्लैश आपका एन हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी। तो जितने भी यहाँ पे डी दे रहे हैं सभी लोग सही हो जाएंगे। C is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आप सभी लोग जवाब दीजिएगा। सेम आपका है, विच इसको, escape character can be use to beep from speak in C. जल्दी से यहाँ पे आंसर करेंगे कि जो हमारा सी में स्पीकर से बीप करने के लिए किस एस्केप करेक्टर का उपयोग किया जाता है। तो जल्दी से से सेम वही आंसर आपका इसमें भी दिया गया है, slash A slash B slash M slash N. तो सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि जो हमारा सी में स्पीकर से बीप करने के लिए किस एस्केप करेक्टर का उपयोग किया जा सकता है। तो सभी लोग यहाँ पे ध्यान से देखेंगे और ध्यान रखेंगे कि जो हमारा which space character can be use to beep from speaker in C is slash A, यानी right answer is A. Okay good, जितने लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे सही हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आप सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे यहाँ पे 13 number, character constant should be enclose between. ध्यान से समझ लेंगे बात को, चरित्र स्थिरांक के बीच संकलन होना चाहिए। आपको इंग्लिश में ही बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। Character constant should be enclose between. पहला है आपका single quote, double quote, both and, both A and, यहाँ पे लिखा गया है डी नन ऑफ these. जल्दी से यहाँ पे जवाब दीजिएगा कि आपका इनमें से कौन सा सही हो जाएगा।
सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे कि character constant should be enclose between. तो यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे सही हो जाएँगे। तो ध्यान में रखिएगा गाइज कि जो हमारा करेक्टर कंस्टेंट होता है should be enclose between single quote, ठीक है। तो सब ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ए सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और सभी लोग जवाब दे, जवाब देने की कोशिश करेंगे। String constant should be enclose between. Sorry guys, ये तो आपने क्वेश्चन अभी पढ़ लिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो 15 नंबर आपके क्वेश्चन स्क्रीन पे आप सभी लोग जवाब दीजिएगा यहाँ पे। Which of the following is invalid, इनमें से कौन सा इनवैलिड होता है। जैसे ए में दिया गया है एक, एक तरफ का इनवाइटेड, यहाँ पे दोनों तरफ का इनवाइटेड कामा दिया गया है, ए दिया गया है, फिर ए बी सी और यहाँ पे ठीक है ए बी सी दिया गया है, ठीक है। तो सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे और सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे। ध्यान से फिर से क्वेश्चन समझ लेंगे। 15 number, which of the following is invalid, इनमें से इनवैलिड कौन सा है। इनवैलिड एक देखिए इनवाइटेड कामा में है लेकिन आधा है, दूसरा है आपका डबल इनवाइटेड कामा में, फिर ए है, फिर ए बी सी। तो यहाँ पे आपका जितने लोग ऑप्शन नंबर डी, डी दे रहे हैं वो सभी लोग सही हो जाएँगे, यानी ए बी सी, यानी जो हमारा इनवैलिड होता है वो ए बी सी होता है, ठीक है। तो जी डी ऑप्शन जितने लोग दे रहे हैं सभी लोग यहाँ पे सही हो जाएँगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो सभी लोग यहाँ पे अगला क्वेश्चन का जवाब देंगे, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 16 number, the maximum length of the variable in C. C में मैक्सिमम लेंथ वेरिएबल की कितनी होती है, सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। और सभी लोग जिनको जवाब भी पता होगा तो सभी लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि the maximum length of a variable in C. जल्दी से यहाँ पे कमेंट करके बताइएगा। करेक्टर 8 दिया गया है, पहला ऑप्शन 8 है, दूसरा है 16, तीसरा है 32 और चौथा है जो 64 है। सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे कि the minimum length of a variable in C is, जल्दी से यहाँ पे आंसर करेंगे। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग यहाँ पे 8 दे रहे हैं सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएँगे कि जो हमारा सी लैंग्वेज होता है उसमें वेरिएबल्स की लेंथ होती है मैक्सिमम 8, ठीक है। तो सभी लोग जहाँ जितने लोग यहाँ पे सी ऑप्शन दे रहे हैं सभी लोग राइट हो जाएँगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। What will be the maximum size of a float variable. Float variable, float variable में सॉरी वेरिएबल में मैक्सिमम साइज फ्लोट की कितनी होती है। तो यहाँ पे सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि जो फ्लोट टाइप का होता है वेरिएबल उसमें मिनिमम मैक्सिमम साइज कितनी होती है, 1 byte, 2 byte, 4 byte, 8 byte. सभी लोग यहाँ पे जवाब देने की कोशिश करेंगे। सो गाइज यहाँ पे आप सभी को पता होगा कि जो फ्लोट टाइप का होता है, हमने बताया भी है, इंट फ्लोट चार्ट के बारे में बताए भी थे कि जितने लोग यहाँ पे आप हमारे वीडियो वगैरह देखे होंगे, क्लास लिए होंगे, तो सभी को पता होगा कि जो फ्लोट होते हैं उनकी मैक्सिमम साइज कितनी होती है।
तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जितने लोग सी दे रहे हैं सभी लोग यहाँ पर राइट हो जाएंगे, यानी चार बाइट्स का होता है, फोर बाइट्स का, ठीक है। यानी जो हमारा फ्लोट वेरिएबल होता है, float variable is maximum size of four bytes, okay. तो I hope guys कि जितने लोग सी ऑप्शन दे रहे हैं सभी लोग यहाँ पे सही हो जाएंगे। तो C is a correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग दोस्तों। सो गाइज मज़ा आ रहा होगा क्वेश्चन में, तो आप लोग सभी लोग जवाब दें, आ, सभी लोग आ, एक लाइक कर देंगे और वीडियो को शेयर करेंगे अपने दोस्तों के पास, ठीक है। तो चलिए एटीन नंबर यहाँ पे आपका आ गया स्क्रीन के सामने और सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि what will be the maximum size of a double variable. ध्यान में रखिएगा, what will be the maximum size of a double variable. Double variable यहाँ पे कह रहा है कि जो हमारा डबल होता है, हमने क्या क्या बताए थे, इंट, करेक्टर, फ्लोट, डबल, ठीक है, इंट, करेक्टर, फ्लोट, डबल। तो यहाँ पे जो आपका डबल, डबल वेरिएबल होते हैं वो उसकी मैक्सिमम साइज क्या होती है, तो सभी लोग यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। इतना तो आपको पता होना चाहिए कि इंट का कितना साइज होता है, कितने बाइट्स के होते हैं, और करेक्टर के कितने होते हैं, फ्लोट के कितने होते हैं, और आपके डबल के कितने होते हैं। तो आपको हम अभी हमने इंट का भी बताया और याद होगा तो अभी हमने फ्लोट का भी बताया, अब डबल का बता रहे हैं। तो डबल का सभी लोग यहाँ पे कमेंट करके नीचे बताएंगे, बाकी बात जितने भी बचे आप कमेंट करके नीचे बताएंगे, ठीक है। तो चलिए बताइए कि what will be the maximum size of a double variable. Variable double variable कितने, उसकी मैक्सिमम साइज कितनी होती है, सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। पहला ऑप्शन दिया गया है one bytes, four bytes, eight bytes या सिक्सटीन बाइट्स। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जितने लोग सी दे रहे हैं सभी लोग सही हो जाएंगे, क्योंकि डबल बाइट्स, डबल बाइट्स होते, डबल जो वेरिएबल्स होते हैं उनकी एट बाइट्स होती है, माने option number is C correct answer. सभी लोग जितने लोग जवाब दिए हैं सही आंसर है। चलिए सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आप सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे सभी लोग जवाब देंगे। यहाँ पे a declaration float A B excess of memory, यहाँ पे जल्दी से डिक्लेयर करेंगे जो हमारा फ्लोट दिया गया है ए और बी, उसकी आ, जो साइज है वो यहाँ पे कितनी साइज होगी, उसकी मेमोरी की साइज कितनी होगी। तो सभी को पता है गाइस कि जो हमारा फ्लोट होता है वो चार का होता है। तो यहाँ पे हमारे दो वेरिएबल्स हैं ए एंड बी, तो चार प्लस चार तो हमारे कितने हो गए एट बाइट्स के, कुल कितने बने एट बाइट्स के। तो ऑप्शन नंबर जितने यहाँ पे सी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे सही हो जाएंगे। जो हमारा फ्लोट ए और बी के लिए डिक्लेयर करेगा वो हमारे आठ, आठ बाइट्स होंगे, कितने आठ बाइट्स, यानी option number is a C correct answer. तो जितने भी आंसर दे रहे हैं सी, तो सभी लोग यहाँ पे सही हो जाएंगे, सी is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो आज का लास्ट क्वेश्चन है और I hope guys कि आप इसका सही आंसर देंगे सभी लोग, क्योंकि बहुत ही सिंपल सवाल है और इसका सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे, ठीक है।
तो आपका लास्ट आंसर, क्वेश्चन का आंसर, आंसर भी बताना है और इसको देखते हैं कितने लोग पढ़ते हैं कितने लोग नहीं पढ़ते, देख इसी में पता चल जाएगा। The size of string variable is, string variable की साइज कितनी होती है? सभी लोग नीचे कमेंट करके बताएंगे जो स्ट्रिंग वेरिएबल होते हैं उनकी साइज कितनी होती है। पहला आपका दिया गया वन बाइट्स, बिल्कुल नहीं होगा। बी एट बाइट्स, ये भी नहीं होगा क्योंकि एट जो होते हैं वो फ्लोट टाइप के होते हैं, अरे डबल होते हैं, ठीक है, डबल के लिए होता है, उनकी साइज होती है। सिक्सटीन बाइट्स ये भी नहीं हो सकता। तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे नन ऑफ these होगा, माने डी होगा। तो स्ट्रिंग वेरिएबल की जो साइज होती है इनमें से नन ऑफ these होगा, माने इनमें से कोई भी नहीं है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे राइट हो जाएंगे। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। क्लास में जुड़ने के लिए सभी को दिल से धन्यवाद। और गाइस सभी लोग एक बार नए जितने भी स्टूडेंट हो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और फिर एक लाइक शेयर कर देंगे वीडियो को अपने दोस्तों के पास कि ये सभी लोग इस वीडियो को देख लें। और जितने भी आप स्टूडेंट को जोड़ेंगे हम जल्दी और, और क्लास करेंगे, ठीक है। तो हम लोग का अभी बहुत ज़्यादा इस सी में पढ़ना है, तो ऐसे ही पढ़ते रहेंगे हम लोग। और आपका कम से कम पाँच सौ तो क्रॉस हो जाए हो जाएगा। तो जल्दी सभी लोग यहाँ पे जितने भी है सभी लोग शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड को। बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।